कि तो हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक सीएनएस का RETINOBLASTOMA. देखें, जो RETINOBLASTOMA होता है ये most common malignant ocular tumour होता है बच्चों में, ठीक। और इसका जो ऑनसेट होता है चार साल से कम चार साल से कम के बच्चों में होता है, ठीक है। जनरली एक कैंसर होता है यूवियो मेलिनोमा, तो उससे ये कैंसर बहुत कंफ्यूज हो जाता है, मतलब कंफ्यूज किया जाता है। तो, तो उसमें और इसमें यही अंतर है कि ये चार साल से कम के बच्चों में होता है, और जो वो था मेलानोमा वो होता था पचास साल से ऊपर के जो लोग होते हैं उनमें, ठीक है। नेक्स्ट है, अब जो RETINOBLASTOMA होता है ये स्पोरेडिक भी हो सकता है, फैमिलियल भी हो सकता है। जनरली ये स्पोरेडिक होता है साठ परसेंट केस में, और फैमिलियल भी हो सकता है अबाउट फोर्टी परसेंट, ठीक। देखिए, जब ये जब जब ये फैमिलियल टाइप का इसका वेरिएंट होता है RETINOBLASTOMA का, तो ये जो कैंसर होता है ये मल्टीपल होता है और मल्टीफोकल होता है, मतलब ये आई में मल्टीपल जगह को इन्वॉल्व करेगा और उसके मल्टीपल फोकाई होंगे, ठीक। और इसका ट्रांसमीटर होता है by autosomal dominant transmission by retinoblastoma gene, जो कि थर्टींथ क्रोमोसोम पे होता है। तो फैमिलियल में होता है मल्टीपल, मल्टीफोकल, ऑटोसोमल डोमिनेंट, और ऑटो इसका जीन कौन सा था, retinoblastoma gene on thirteen chromosome. देखें, जब किसी के फैमिलियल वेरिएंट का RETINOBLASTOMA होता है तो उसका हाई रिस्क होता है कि वो ट्यूमर दोनों आंखों में हो जाए, मतलब बायलेटरल इन्वॉल्वमेंट हो, और have high increase risk of developing secondary primary cancer, और और भी कैंसर्स में बॉडी का रिस्क बढ़ जाता है, बॉडी में और कैंसर हो इसका भी रिस्क बढ़ जाता है। और सबसे कॉमन कौन से कैंसर का, osteogenic sarcoma. So familial variant के बारे में आपको चार पॉइंट ध्यान रखना है। पहला है मल्टीपल एंड मल्टीफोकल, सेकंड है ऑटोसोमल डोमिनेंट, और जीन तो चलो याद ही होगा। थर्ड है बायलेटरल ट्यूमर होता है, और फोर्थ है कि ये और कैंसर जैसे कि ऑस्टियोजेनिक सार्कोमा उसका रिस्क बढ़ा देता है, ठीक। अब देखें, RETINOBLASTOMA can be congenital too, ये कंजेनाइटल भी हो सकता है, और जब कंजेनाइटल होगा तो बच्चा जो प्रेजेंट करेगा विथ ल्यूकोकोरिया, ल्यूको का मतलब होता है व्हाइट, कोरिया का मतलब होता है प्यूपिल, ठीक है। तो व्हाइट सा प्यूपिल दिखाई देगा, ठीक, व्हाइट प्यूपिल। अब नेक्स्ट आते हैं मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स पे। देखो, ये जो ट्यूमर है appear as white mass within retina, retina के अंदर व्हाइट मास की तरह आपको दिखाई देगा, ठीक। या तो ये सॉलिड, या तो पार्टली सॉलिड होगा और पार्टली नेक्रोटिड होगा, मतलब इसका आधा पार्ट होगा सॉलिड, पार्टली कुछ पार्ट होता है सॉलिड और कुछ पार्ट होता है इसका नेक्रोटिक, ठीक। अब आ जाओ इसका, इसके कैन बी एंडोफाइटिक और एक्सोफाइटिक। एंडोफाइटिक और एक्सोफाइटिक होने का मतलब ये है कि अगर ये एंडोफाइटिक हुआ तो ये हमारी आई के अंदर ही रहेगा, जैसे जब ये विट्रस ह्यूमर वाले पार्ट में होता है तब ये होता है एंडोफाइटिक, बट ये एक्सोफाइटिक हो सकता है, मतलब बॉडी के बाहर के और पार्ट भी इन्वॉल्व कर सकता है। जब ये बिल्कुल रेटिना के पास वाली लेयर में होगा तब ये एक्सोफाइटिक भी हो सकता है, ठीक। अब आ जाओ माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन पे। So under retinal, so undifferentiated retinal cells आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है, with tendency towards formation of photoreceptor element.
मतलब कि अनडिफरेंशिएटेड रेटाइनल सेल्स होंगी और वो ज़्यादा जो फोटो रिसेप्टर एलिमेंट होता है आई का, जहाँ पे वो होती है रॉड्स एंड कोन्स, उनकी ओर शिफ्टेड ट्यूमर लगेगा, लगता है कि मतलब ये उनकी ओर शिफ्ट हो रहा है, ठीक है, with formation toward the photo receptor elements. अब देखो जो ट्यूमर सेल होंगी वो अरेंज इन रोजेट, रोजेट का मतलब होता है गुच्छे की फॉर्म में अरेंज होंगी। अब ये गुच्छा दो टाइप का हो सकता है रोजेट, या तो अब इस रोजेट के दो नाम है, एक को बोलते हैं फ्लेक्सनर विंटरस्टीनर रोजेट और एक को बोलते हैं होमर राइट रोजेट। देखिए नाम बहुत टफ टफ है लेकिन इसमें है कुछ नहीं, ऐसे समझते हैं। देखें जो ये वाला रोजेट है, ये वाला रोजेट गुच्छा, इसे हम लोग बोलते हैं फ्लेक्शनर विंस्टी रोजेट, जो पहला पढ़ाया था। इसमें क्या होता है, इसमें एक ल्यूमेन होगा और उस ल्यूमेन के अराउंड ट्यूमर सेल अरेंज होंगी और ट्यूमर सेल के जो न्यूक्लियस होंगे वो अवे फ्रॉम द सेंटर होंगे, अवे फ्रॉम द ल्यूमेन होंगे। Tumour cell are arrange around the lumen with their nucleus away from the lumen, ठीक। और जो मैंने दूसरा बताया था जिसका नाम था होजर राइट रोजेट, वो ये है। देखें इसमें ट्यूमर सेल जो है वो रेडियली अरेंज है, ये ट्यूमर सेल है, ये रेडियली अरेंज है एक न्यूरोफिब्रिलरी स्ट्रक्चर के अराउंड, एक न्यूरोफिब्रिलरी स्ट्रक्चर के around tumour cell radially arranged है। ये है हम लोग का होमर राइट रोजेट। और अगर एक ल्यूमन के अराउंड ट्यूमर सेल अरेंज्ड है और उनका जो न्यूक्लियस है वो अवे फ्रॉम द ल्यूमन है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, फ्लेक्शनर विंटरस्टीन रोजेट, ठीक। तो देखिए वही लिखा है, पहला वाला small tumour cells arranged around a lumen with nuclei away from the lumen, और ये होता है Homer Wright rosette, radial arrangement of tumour cell around neurofibrillar structure, ठीक। अब आते हैं इसके रूट ऑफ स्प्रेड पे, तो ये डायरेक्ट भी स्प्रेड कर सकता है और इसका स्प्रेड हिमेटोजेनस भी होता है। डायरेक्ट अगर ये होता है तो बाय ऑप्टिक नर्व से, तो ऑप्टिक नर्व के थ्रू इसका डायरेक्ट स्प्रेड होता है या फिर ब्लड के थ्रू हो सकता है। अब देखिए जो मैंने कहा था कि एक कैंसर होता है यूवियल मेलानोमा और जो हमारा जो हम पढ़ रहे थे RETINOBLASTOMA, वो वो काफी कंफ्यूज किया जाता है। तो उनमें कुछ हम लोग डिफरेंसेस पढ़ लेते हैं इंपॉर्टेंट है, जैसे कि इसका इनहेरिटेंस रेयर होता है, ये 40% केसेस में मैंने पढ़ा था, मैंने अभी आपको बताया था। फैमिलियल भी हो सकता है, ऑटोसोमल डोमिनेंट, तो 40% केस में ही हो सकता है फैमिलियल। एज की बात करें तो 50 साल से ज़्यादा के लोगों में होगा, ये जीरो से चार साल के लोगों के बीच में होगा। रेयर, ये जो गोरे लोग होते हैं उनमें कॉमन होता है, इसका ऐसा कोई प्री, कोई प्री डिस्पोजिशन, कोई प्री, कोई प्री डिस्पोजिशन नहीं है कि ये किसमें ज्यादा किसमें कम होगा, सब में हो सकता है, ठीक। लोकेशन, ये मोस्ट कॉमनली कोरॉइड में होता है और ये रेटाइना में होता है, इसका इसका तो नाम ही है RETINOBLASTOMA. बायलेटरली ये रेयर ही है कि ये ट्यूमर बायलेटरली हो सकता है, बट इसका फैमिलियल वेरिएंट होता है जो वो बायलेटरली हो सकता है, कॉमन 30% केसेस तक। सेकंड, इसका सेल्स ऑफ ओरिजिन होता है मेलानोसाइट, इसका सेल्स ऑफ ओरिजिन होता है रेटाइनल न्यूरॉन्स, ये रेटाइनल न्यूरॉन्स का ट्यूमर होता है।
नेक्स्ट है कलर ऑफ ट्यूमर। जो कलर होता है ट्यूमर का, मेलानोमा है तो उसका कलर हमेशा ब्लैक ही होगा, ग्रे ब्लैक। इसका कलर होता है क्रीमी अपीयरेंस, क्रीमी, ठीक है, दिखाता हूँ, ये देखिए, ये अब पता नहीं आएगी कितनी फोटो, ये देखिए, ये है उसका फिगर, क्रीमी अपीयरेंस आता है ट्यूमर का, पूरा फैला हुआ है विट्रस ह्यूमर वाले पार्ट में, ठीक। नेक्स्ट है स्प्रेड। ये हेमेटोजेनस स्प्रेड से होता है mainly, rarely by optic nerve, और इसका दोनों तरह से स्प्रेड हो सकता है, ठीक है। सो ये हो गया हम लोग का RETINOBLASTOMA. इसमें ये, ये वाला फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अगर आप बना के आ जाएंगे एग्जाम में तो मुझे लगता है टीचर नंबर काफी दे देगा। Okay bye.